Introducing Nokia 8.2। दोस्तों नोकिया बहुत ही जल्द अपना अपकमिंग स्मार्टफोन Nokia 8.2 लॉन्च करने वाला है, जो कि बहुत ही बेहतरीन स्मार्टफोन होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको स्नैपड्रैगन 735 का प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर आपको एक popup selfie camera, in display fingerprint sensor भी देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों इस स्मार्टफोन की जो प्राइसिंग होने वाला है वो बहुत ही बेहतरीन होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस स्मार्टफोन को बहुत ही कम प्राइसिंग के साथ इंडिया में लॉन्च किया जाएगा, जैसा कि Nokia 6.1 प्लस को लॉन्च किया गया था। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इसी स्मार्टफोन के बारे में बताने वाले हैं कि क्या कुछ खास देखने को मिलने वाला है इस स्मार्टफोन में और क्या होने वाला है इसका कंफर्म specification और कब तक इस स्मार्टफोन को इंडिया में लॉन्च किया जाएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस स्मार्टफोन के डिजाइन और डिस्प्ले से। तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है 6.5 इंच का एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले और दोस्तों फुल व्यू डिस्प्ले होने की वजह से यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है एक पॉपअप सेल्फी कैमरा, जो कि आने वाला है 25 मेगापिक्सल्स के कैमरे के साथ। और दोस्तों फुल व्यू डिस्प्ले और सुपर एमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है एक इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, जैसा कि अभी सभी स्मार्टफोन में आपको देखने को मिल रहा है। बात करते हैं दोस्तों इस स्मार्टफोन की बैक साइड की डिजाइन की। तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है ग्लास बैक का सपोर्ट, जो कि आने वाला है ग्लोसी ग्रेडियंट फिनिश के साथ। और उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको बैक साइड में देखने को मिलने वाला है ट्रिपल रियर कैमरा, इसका प्राइमरी कैमरा होने वाला है 48 मेगापिक्सल्स का। और उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको 13 मेगापिक्सल्स का एक वाइड एंगल लेंस, 5 मेगापिक्सल्स का एक डेप्थ सेंसर भी देखने को मिलने वाला है। बात करें दोस्तों इस स्मार्टफोन की प्रोसेसर की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है नोकिया की तरफ से पहली बार स्नैपड्रैगन के 735 का प्रोसेसर, जैसा कि Redmi K20 में हमें देखने को मिला था। बट दोस्तों इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग उससे कम रहने वाली है, जिसकी वजह से दोस्तों ये स्मार्टफोन बहुत ही अफोर्डेबल होने वाला है। बात करें दोस्तों स्मार्टफोन की बैटरी की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है 5000 mAh की बैटरी, जो कि आने वाला है 20 वाट के फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट के साथ, जो कि आपके फ़ोन को 30 मिनट के अंदर ही 55% से ज़्यादा चार्ज कर देगी। वहीं बात करें दोस्तों इस स्मार्टफोन के ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको देखने को मिलने वाला है एंड्रॉइड पाई का support out of the box, जो कि आने वाला है कि स्टॉक एंड्रॉइड के साथ। उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है 3.5 mm ऑडियो जैक और USB Type-C का सपोर्ट। फाइनली दोस्तों बात करते हैं इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग और लॉन्च डेट की। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन की जो प्राइसिंग होने वाला है वो होने वाला है 15,000 to 16,000 rupees के करीबन बेस वेरिएंट का। और इसकी जो हायर वेरिएंट देखने को मिलने वाला है उसकी प्राइसिंग आपको देखने को मिलने वाला है 20,000 रुपीज़ के करीबन। बात करें दोस्तों इस स्मार्टफोन की release date की, तो दोस्तों इस स्मार्टफोन को दिवाली से पहले इंडिया में लॉन्च किया जाएगा। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये स्मार्टफोन हमें कमेंट करके बताएं। एंड फाइनली दोस्तों आज के वीडियो में यही थी स्मार्टफोन के बारे में कुछ कंफर्म specification, कुछ लीक्स, कुछ रूमर्स। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके कमेंट कर दे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए keep smile and have a great day.